नमस्कार दोस्तों, क्लास सेवन्त महाराष्टर स्टिट बूर्ड, मैथेमेटिक्स, चप्टर नमबर फूर्टीन, अलजेबरिक फर्मुला, एकस्पेंशन आफ स्क्वेर्स इस चप्टर में अभी तक हमने प्रैक्टिसेट 50 तक के कोशन्स स्वाल कर लिये हैं, तो अभी आज हमें प्रैक्टिसेट 51 स्वाल करना है, तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को रिक्वेस्ट है, कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेर करें, और बेल वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिल जाएं, देखिए जो प्रैक्टिसेट 51 है, उसमें हमें एक फर्मुला याद करना है उसके लिए, A प्लस B इंटू A माइनस B, इस इकोल टू यह फर्मुला है, A स्कूर माइनस B स्कूर, अब यह फर्मुला है क्या देखिए, फर वैल्यू, और सेकेंड ब्रैकेट में भी फर्स्ट वैल्यू, A, A, दोनों जगह सेम वैल्यू होने चाहिए, और जो सेकेंड वैल्यू है B, और यहां पे भी B, तो दोनों ब्रैकेट में सेकेंड वैल्यू भी सेम होने चाहिए, लेकिन इन दोनों के बीच में यहां पे प्ल minus b ka square तो यह जो फर्मला है वो हमें practice rate 51 के लिए solve करना है तो यहाँ पर होता है क्या है a का square लेना है और b का भी square लेना है और दोनों में minus sign यहाँ पर रखना है एक हम example ले लेते हैं कि suppose x minus 3 into x plus 3 अगर expression है तो इसमें हम कैसे solve करेंगे देखें x x दोनों bracket में first value same 3 3 दोनों bracket में second value same तो यहाँ पर first value का square minus second value का square 3 का square 9 क्योंकि यहाँ पर sign minus है और यहाँ पर भी plus है अब देखें एक जगप minus एक जगप plus plus minus या फिर minus plus दोनों में same ऐसे हमें solve करना है तो हम चलिए अब practice set 51 के ओर चलते हैं practice set 51 question number 1 use the formula to multiply the following following bracket को multiply करने के लिए formula का use करिए हमें यहाँ पर question में दिया गया है तो देखें x plus y into x minus y तो दोनों bracket में first value same है second value भी yy same है first bracket में plus sign दूसरे में minus एक में plus एक में minus होना चाहिए तो हम a plus b into a minus b यह formula use कर सकते हैं तो a plus b into a minus b की value आएगी a square minus b square तो इसी प्रकार से जहाँ पर a है वहाँ पर x प्लस y जहाँ पर b है वहाँ पर y तो a plus b अब यहाँ पर a plus b क्यों है लिए x plus y a minus b क्यों है लिए x minus y is equal to यहाँ पर होगा x का square minus y का square तो x square minus y square यह हमारा answer होगा इस question में 3x minus 5 into 3x plus 5 दोनो bracket का multiplication तो first bracket में 3x second bracket में भी 3x 5, 5 यहाँ पर sin minus यहाँ पर sin plus तो a minus b into a plus b तो हमें जो formula use करना है वो a plus b into a minus b अब देखिए यहाँ पर plus sign है यहाँ पर plus यहाँ पर minus यहाँ पर minus दोनों का multiplication सेम आएगा तो चाहे आप यह bracket यहाँ पर ले लिजेए यहाँ पर यह लिखिए यहाँ पर यह bracket लिखिए तो इन दोनों में exchange करिए तो भी answer a square minus b square ही लिखना है या तो फिर आप लिखिए ऐसा a minus b into यहाँ पर लिखिए a plus b is equal to a square minus b square अब जहाँ पर a है वहाँ पर 3x और जहाँ पर b है वहाँ पर 5 लिखना है तो a minus b को हमें लिखना है 3x minus 5 और जहाँ पर a है वहाँ पर फिर से 3X B की जगह फिर से 5 यहाँ पे sin प्लस तो हमें लिखना है 3X प्लस 5 is equal to अब देखें यहाँ पे A square minus B square है तो A की value 3X तो यहाँ पे लिखना है 3X का square minus 5 का square यहाँ पे 5 का square लिखना है अब 3X का square देखें 3 और X इन दोनों में multiplication का sin होता है तो A into B bracket raise to power YUM का एक rule है A की भी power YUM लिखनी है और into B की भी power YUM लिखनी है तो A raise to power YUM into B raise to power YUM यह rule के हिसाब से हमें 3 का भी square करना है 9 और X का भी square लिखना है 9X square मतलब X का square X का square ही होगा minus 5 का square होगा 25 तो यहाँ पे होगा 9X square minus 25 यह जो expansion होगा वो इनी का multiplication होगा इन दोनो brackets का तरड question देखें A plus 6 into A minus 6 तो यहाँ पे हमें वही formula लिखना है A plus B into A minus B is equal to A square minus B square अब A और B की value देखें क्या है A की value है 6 और B की value है 6 तो यहाँ पे A plus 6 into A minus 6 is equal to यहाँ पे लिखना है A का square A का तो A की value है A minus B का square है तो B की value है 6 तो यहाँ पे होगा 6 का square तो A square minus 6 square A square minus 6 X का square होगा 36 तो A square minus 36 इस question का answer होगा X by 5 plus 6 into X by 5 minus 6 तो दोनों bracket में first value X upon 5 X upon 5 यहाँ पे 6 यहाँ पे 6 plus sign minus sign तो A plus B into A minus B का formula तो यही formula हमें यहाँ पे लिखना है A plus B into A minus B is equal to A होगा A square minus B square अब जहाँ पे A है वहाँ पे X by 5 लिखना है plus B की value 6 A minus B A की value फिर से हमें लिखना है X by 5 minus B की value लिखनी है 6 तो यहाँ पे होगा A plus B into A minus B तो A का square अब जो A की value है X by 5 उसका square minus जो B की value है 6 उसका square अब देखें यहाँ पे X by 5 का square लेना है तो और एक rule है A upon B bracket raised to power Y exponent का यह rule है तो A की B power हमें लिखनी है और B की भी power लिखनी है तो A raised to power Y upon B raised to power Y तो उसी rule के हिसाब से X की power यहाँ पे X का square लिखना है upon 5 का square 25 लिखना है minus 6 का square होगा 36 तो यह answer जो है वो इन दो brackets का multiplication का answer यहाँ उन दो brackets की multiplication की value यह होगी question number 2 देखे use the formula to find the values 502 into 498 इन दोनों का multiplication find करने के लिए formula यह करिए अब देखे दोनों bracket का multiplication a plus b into a minus b is equal to a square minus b square यह हमारा formula है तो यहाँ पे plus और यहाँ पे minus यहाँ पे minus यहाँ पे plus में दो values दोनों bracket में आनी चाहिए तो हमें ऐसे दो values find करनी है 502 में कि 502 और 498 इन दोनों में ऐसी values find करनी है जो इनके पास हो और उनमें सबसे ज़्यादा 0 हो तो 502 जो सबसे नजदिक value है 502 के वो है 500 जिनमें सबसे ज़्यादा 0 है प्लस और जो सबसे 502 को नजदिक है तो 500 प्लस 2 502 आता है और 498 जो आएगा वो 500 से 2 माइनस करने के बाद आएगा तो 500 प्लस 2 502 आ गया 500 माइनस 2 498 आ गया तो इन दोनों का multiplication हमें find करना है तो 500 500 दोनों bracket में first value is same second value is same plus sign minus sign तो हम यहाँ पे formula use कर सकते हैं a plus b into a minus b is equal to a square minus b square अब जहाँ पे a है वहाँ पे 500 प्लस जहाँ पे b है वहाँ पे 2 तो 500 प्लस 2 into 500 minus 2 तो equal to यह होगा देखे a plus b into a minus b तो a square 500 square minus b square मतलब 2 का square तो 500 का square अब देखे 500 को 500 से multiply करिए तो यहाँ पे 1,2,3,4 1,2,3,4 zeros 5 into 5 25 तो यहाँ पे 25 और आगे के 4 zeros यहाँ पे हमें लिखने है minus 2 का square होगा 4 तो यहाँ पे होगा 2,50,000 उसमें से हमें 4 minus करना है तो यहाँ पे 10 minus 4 6 होगा यहाँ पे 9 यहाँ पे 9 यहाँ पे 9 और यहाँ पे 4 यहाँ पे 2 तो 2,49,996 इन दो values का multiplication होगा 502 into 498 फिर से आप एक बार तोड़ाँ सा revise कर लेजे देख लेजे इसे pause करके तो हम next question solve करेंगे अभी 97 into 103 देखे 97 और 103 इन दोनों numbers के नजदिक जो number है जिसमें सबसे ज़्यादा zeros है वो है 100 अब 100 में क्या plus करने के बाद 103 आएगा और 100 से क्या minus करने के बाद 97 आएगा तो 97 को हमें लिखना है 100 minus 3 और 103 को लिखना है हमें 100 plus 3 तो यहाँ पर हमें फर्मुला लिखना है A minus B into A plus B फर्मुला वही है जहाँ पर A है वहाँ पर 100 जहाँ पर B है वहाँ पर 3 A की वैल्यों 100, B की वैल्यों 3 तो यहाँ पर हम A square minus B square लिख लेते हैं तो A की वैल्यों 100 minus 3 B की वैल्यों 3 A की वैल्यों 100 plus B की वैल्यों 3 Is equal to यहाँ पर होगा 100 का square minus 3 का square तो जो 100 का square है दिखें 100 into 100 करना है तो 1, 2, 3, 4 4 zeros यहाँ पर लिखना है और 1 into 1, 1 लिखना है minus 3 का square होगा 9 अब यहाँ पर होगा 10,000 10,000 से 9 minus करना है तो 10,000 से 9 minus करने के बाद यहाँ पर 10 minus 9, 1 यहाँ पर 9 रहेगा यहाँ पर 9 रहेगा और इस 10 के लिए यहाँ पर 9 रहेगा तो 9,991 इन दोनों का multiplication होगा तो इस question को भी आप थोड़ा सब pause करके और एक बार देख लिजे 54 इन्टो 46 54 और 46 दोनों नमबर 50 के नजदिक है तो 54 को हमें लिखना है 50 plus 4 इन्टो 46 को हमें लिखना है 50 minus 4 अब A की value 50 होगी B की value 4 होगी तो यहाँ पर होगा A plus B इन्टो यहाँ पर होगा A minus B तो A plus B into A minus B यह formula होगा A square minus B square अब जहाँ पर A है वहाँ पर 50 और जहाँ पर B है वहाँ पर 4 तो 50 plus 4 और यहाँ पर 50 minus 4 is equal to A square मतलब value होगी 50 square minus B square मतलब होगा 4 square अब 50 का हमें square लेना है तो 50 into 50 1, 2 दो zeros यहाँ पर लेने है 5 into 5 25 लिखना है minus 4 का square 16 तो 2500 में से हमें 16 को minus करना है तो 5 से यहाँ एक हमें बारो लेना है यहाँ पर 4 होगा यहाँ पर 9 फिर 10 में से यहाँ पर लेना है तो 10 minus 6 4 9 minus 1 8 यहाँ पर होगा 4 यहाँ पर होगा 2 तो होगा 2484 तो यह जो value आ गई वो value इन दोनों का multiplication होगी 98 into 102 अब ये दो जो values हैं वो 100 के नजदिक हैं तो 98 को हमें लिखना है 100 minus 2 और 102 को हमें लिखना है 100 plus 2 क्योंकि 100 में 2 plus करने के बाद 102 आएगा और 100 से 2 minus करने के बाद 98 आजाएगा तो हमें जो formula यूज करना है वो A minus B into A plus B is equal to A square minus B square अब A के value हमें लिखनी है 100 minus 2 और हमें लिखना है 100 plus 2 is equal to यह होगा 100 square minus 2 का square तो 100 square के value देखिए 1 के आगे 4 zeros हमें लिखने है minus 2 का square होगा 4 तो हमें 10,000 से 4 minus करना है तो यह value होगी 9,996 जो इन दो values का multiplication होगी तो इसी के साथ जो practice rate 51 है वो यहाँ पे समाप्त हो चुका है उम्मीद है आपको यह video अच्छा लगा होगा समझ में भी आ गया होगा तो जरूर इस video को like करें, share करें bell icon press करें और खुश रहिए, video देखते रहिए अच्छे marks लाते रहिए ठीक है, bye bye